नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। 15 अक्टूबर दशहरा विजयदशमी, गाय को खिला दें ये एक छोटी सी चीज़, रोडपति से करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, अश्विनी मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को विजयदशमी का पर्व मनाया जाता है और जिसे दशहरा भी कहा जाता है। इस बार यह पर्व 15 अक्टूबर दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा। इस बार विजयादशमी पर सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। विजयादशमी पर विजय मुहूर्त 15 अक्टूबर की दोपहर दो बजकर दो मिनट से दोपहर दो बजकर अड़तालीस मिनट तक और अपराह्न पूजन का शुभ मुहूर्त है दोपहर एक बजकर सोलह मिनट से दोपहर तीन बजकर चौंतीस मिनट तक और पूजन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर उनचास मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के पैंतीस मिनट तक। इस दिन भगवान श्री राम ने रावण का वध किया था। इसी खुशी में हर वर्ष दशहरा मनाया जाता है। इसके साथ ही साथ माँ दुर्गा ने इसी दिन महिषासुर का अंत देवताओं और मनुष्यों पर उपकार किया था, यानी कि महिषासुर नामक राक्षस का वध किया था। इस दिन महिषासुर मर्दनी माँ दुर्गा और भगवान श्री राम की पूजा करनी चाहिए। इससे संपूर्ण बाधाओं का नाश होता है, जीवन में विजय की प्राप्ति होती है। इस दिन अस्त्र शस्त्र की पूजा भी की जाती है। नौ ग्रहों में नियंत्रित करने के लिए भी दशहरा का पूजन अद्भुत होता है। दशहरा तिथि विजय मुहूर्त वाली होती है, इसलिए इस तिथि को अभुज मुहूर्त भी कहा जाता है। इस दिन आप किसी भी प्रकार का शुभ कार्य शुरू कर सकते हैं। माना जाता है कि इस दिन जो भी शुभ कार्य किया जाता है उसमें सफलता मिलती है। इसके साथ ही साथ इस दिन बच्चों का अक्षर लेखन, गृह प्रवेश, मुंडन, अन्य कार्य, कर्ण छेदन और भूमि पूजन आदि शुभ कार्य भी किए जाते हैं। दोस्तों, दशहरा को सर्वसिद्धि मुहूर्त के रूप में जाना जाता है क्योंकि इस दिन माँ दुर्गा पृथ्वी से अपने लोक के लिए प्रस्थान करती हैं। इतना ही नहीं, इसी दिन धनाध्यक्ष कुबेर ने स्वर्ण की वर्षा करके धरतीवासियों को धन धान्य से परिपूर्ण और खुशहाल बना दिया था। इसलिए दशहरे के दिन पूरे साल खुशहाल और धन धान्य से परिपूर्ण बनाने के लिए कुछ आसान से उपाय लोग सदियों से करते आए हैं। दोस्तों, शास्त्रों में कुछ ऐसे उपाय बताए गए जिन्हें दशहरे पर जरूर करना चाहिए। साथ ही साथ इस दिन गाय को ऐसी कौन सी चीज खिला दें कि रोडपति से भी करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। फिर इस दिन माता रानी और भगवान श्री राम की कृपा से जीवन में आ रही बाधाएं दूर होती है और घर में सुख समृद्धि आती है, धन संपत्ति में वृद्धि होती है। आज हम आपको वही एक आसान सा उपाय बताने जा रहे हैं। साथ ही ये भी बताएंगे कि गाय को ऐसी कौन सी चीज़ खिला दें कि दशहरे के दिन कि आपकी जो गरीबी है वो कोसों दूर हो जाए और गरीबी आपके घर का रास्ता ही भूल जाए। दोस्तों, इन उपायों को आप इस दशहरे पर अवश्य ही करें।
साथ ही गाय को एक छोटी सी चीज़ अवश्य खिलाएँ। तो अपने जीवन को खुशहाल बनाएँ। दोस्तों, अगर आपको धन संबंधी समस्या, व्यापार में बरकत नहीं हो रही है या फिर घर में पैसा टिकता नहीं है, धन संबंधी किसी भी प्रकार की समस्या आपको लगातार परेशान कर रही है, बनी हुई है, तो आप दशहरे के दिन शमी वृक्ष का पूजन अवश्य करें। मान्यताओं के अनुसार नवरात्रि में माता रानी का पूजन भी सभी वृक्ष वृक्ष से करने से माता रानी की कृपा प्राप्त होती है। यानी कि समी वृक्ष का जब आप पूजा करते हैं तो माता रानी अत्यंत प्रसन्न होती हैं। इसलिए समी का वृक्ष, समी के वृक्ष का पूजन जरूर करें। रावण वध के बाद भगवान श्री राम ने भी समी वृक्ष का पूजन किया था। एक अन्य मान्यताओं के अनुसार दशहरे के दिन ही धनाध्यक्ष कुबेर ने राजा रघु को सोना देने के लिए समी वृक्ष के पत्तों को सोना बना दिया था। तभी से समी वृक्ष को सोना देने वाला वृक्ष माना जाता है। इसलिए दशहरे पर समी वृक्ष का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। हो सके तो समी वृक्ष का पौधा दशहरे के दिन आप अपने घर में लगाएं और रोजाना समी वृक्ष का जल जल चढ़ाएं। उस पर एक दीपक भी अवश्य ही जलाएं। ऐसा करने से धन में बरकत होती है, धन संबंधी समस्याएं दूर होती है, व्यापार अच्छे से चलने लगता है और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इस दिन आप भगवान श्री राम और माता रानी को भोग जरूर लगाएं। साथ ही भगवान श्री रामचंद्र की और माता रानी, यानी कि भगवान श्री राम का और माता रानी दोनों जन की इस दिन भोग लगाएं। तो क्या करेंगे, घर में जो भी बना है, जैसे कि आपका रोटियां बनी है या फिर पूड़ियाँ, देखिए जिन लोगों के घर में रोटियां बनी है वो रोटियां ले लें, जिनके घरों में पूड़ी बनी है पूड़ी ले लें। उसमें आपको थोड़ा सा क्या करना है, चने चना रख लेना है, भिगो कर पानी से अच्छी तरह से धो लेना है, थोड़ा सा चने रख लेना है। चने के बाद फिर आप उसमें थोड़ी सी मिश्री और थोड़ी सी गुड़ रख लेना है। इसके बाद लड्डू जरूर आप मंगा लें बाजार से, या फिर आपने बनाया हुआ है तो लड्डू भी रख लें। रोटी में रख के भगवान श्री रामचंद्र जी और माता रानी को भोग लगाएं। इसके बाद आप भोग लगा के उनकी आरती करें, उन्हें दीपक एक जलाएं। और इसके बाद क्या करें कि आप इसको रोटी में, अगर आप देखिए गुड़ नहीं है तो मिश्री भी आप डाल सकते हैं, बड़ी छोटी मिश्री जो भी हो। और इसमें आप यानी कि लड्डू रख लें, चने जो भिगो कर आपने रखे हैं, यानी कि जो आपने पानी में धोकर रखे, अच्छे से साफ सुथरा कर लें, फिर रोटी में रख लें। और जिनके घरों में पूड़ियाँ बनी है तो पूड़ी और अच्छी बात है, पूड़ी ही रख लें रोटी की जगह पे। और चुपचाप अपने गाय को जाकर किसी भी गाय को आप वहाँ पर खिला दें, अपने हाथों से खिला दें, गाय को प्रेम से खिला दें, तो आपके जीवन से गरीबी कोसों दूर हो जाती है और रोडपति भी करोड़पति होने से उनको देरी नहीं लगती। तो घर के सुख समृद्धि के लिए आप गाय को इस दिन ये चीज़ें जरूर खिलाएं। और अगर ज़्यादा कुछ नहीं है तो जो आपके घर में, जैसे कि आप चूँकि बहुत सारी चीज़ें दशहरे के दिन बनती है, खीर पूड़ी हलवा बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है, चूँकि दशहरा एक महापर्व है, तो इस दिन अगर खीर बन जाए तो खीर को रोटी में रख के और थोड़ी सी घी रख के और फिर आप जरूर गाय को खिला दें। वैसे तो चाहिए अगर आप इस दिन गुड़ और तिल से बने लड्डू भी खिला दें, हरी घास अपने गाय यानी हाथों से गाय को जरूर खिलाएं। तो दशहरे के दिन, चूंकि इस बार दशहरा पंद्रह अक्टूबर को है, तो इस दिन विशेष यानी कि लाभ होगा। अगर आप गाय की पूजा करते हैं, गाय को ये चीज़ें खिलाते हैं तो आपकी मन्नतें पूरी होंगी। आपके मन में जो भी मन्नतें हों, जीवन के समृद्धि के लिए, जीवन में धन प्राप्ति के लिए गाय को ये छोटी सी चीज़ ज़रूर खिला दें और ऐसा करने से धन संबंधी समस्याएँ आपकी दूर होंगी और आप के जीवन में धन आने के स्रोत बढ़ने लग, बनने लगेंगे, जीवन में बरकत होगी और समृद्धि बढ़ेगी और आपके ऊपर यानी कि माता जी की कृपा भी बरसेगी और भगवान श्री राम की कृपा बरसेगी। इसलिए इस बार के इस माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी घर कृपा से आपके घर में धन धान्य से बरकत हो, खूब पैसा बरसे, तो आप इस दिन ज़रूर दशहरे के दिन आप माता लक्ष्मी जी की भी पूजा आराधना करें और आप इनको यानी जब जो कुछ भी अर्पित करें फल के रूप में, यानी आप भोग लगाएँ, जो भी आप लगाएँ वो गाय को ज़रूर खिलाएँ। जैसे कि आप फल ही आप अगर आप चढ़ाते हैं, थोड़ा सा आप काट के टुकड़ा ज़रूर गाय को खिलाएँ। लेकिन पहली रोटी में जो आपने पहली रोटी घर में बनाई है उस रोटी में गुड़ और घी थोड़ा सा लगा दें और थोड़ा सा आपको लड्डू आप रख दें, उसमें एक लड्डू रख दें और फिर थोड़े से चने भिगोकर आप यानी कि जो आपने धोकर अच्छे से रखे उसको आप रखे गाय को चुपचाप खिला दें। ऐसा करने से धन धान में बरकत होती है, जीवन में सुख समृद्धि की बाढ़ सी आ जाती है और आपको इस दिन यानी कि कोई शुभ कार्य भी कर सकते हैं। विशेष से लोग, बहुत से लोग तो गाड़ी वाहन खरीदारी करते हैं, अच्छा लाभ होता है, लेकिन गाय को ये एक छोटी सी चीज़ जरूर खिला दें। दोस्तों, विजयदशमी के दिन इस पावन पर्व पर दशहरे के दिन आप गाय की सेवा पूजा आराधना करके और ज़्यादा कुछ नहीं है तो आप क्या करें, गुड़ और थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा तिल और थोड़ा सा घी डाल के भी खिला दे रोटी के साथ, तो ये भी बहुत लाभ होगा। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माँ लक्ष्मी।